वेलकम तू ये पंकर नाइंटे जुकेशन दोस्तों जैसा कि आप लोग को पता है कि आप लोग बियाट का रिजल्ट देख चुके हैं और बेस अबरी से आप लोग को काउंसलिंग का डेट का इंतजार है उसके पहले मैं बता दूं कि इस वीडियो को आप लोग लाज तक द लेकि वीडियो आपके लिए फुल थी कि नहीं थी अगर फुल नहीं रहेगी तो आप लोग डिस लाइक मार्क इस वीडियो को चले जाएगा अगर फुल होगी तो भाई लाइक सेर और सस्क्राइब जरूर करिएगा इसलिए एक इक बात को अच्छे समझेगा क्योंकि आईए हम लोग फिर वीडियो में आगे बलते हैं और चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन दरूर अब है ताकि आपको काउंसलिंग का डेट भी सबसे पहले पता चले तो आई वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं जैसा कि मैं बता दूं आप लोग के लिए यहां पर सबसे बड़ा कि आप लोग बीडियो का रिजल्ट देख चुके हैं सबी लोग क्या है कि हुआ पर अपना रैंक भी जानते हैं अब रैंक कि मैं बात करूं सो हुआ पर दो तरह का रैंक है स्टेट रैंक और जो है आपकी काटेग्री रैंक है हमें यहां पर जो दिपलीट करके देख लिए करने का लोग किसको उनको भी मिलने का पूरा चांस है और जिनका सबसे अच्छा रैंक है उनको भी कवर्मेंट कालेज सायद न मिले क्या गलती करेंगे कैसे होगा सारा चीज बताऊंगा यहां पे और इसके पहले मैं बता दूँ कि बियर्ड का जितना भी कारेकरम होने वाला है कैसे होगा क्या नियम कानून है जहां पर बताने जा रहा हूं इसलिए एक चीज को अच्छे से एक एक पॉइंट को ध्यान से सुनिएगा आप लो सबसे पहले मैं बता दूँ कि काउंसलिंग जो होती हुआ आपकी जो लिस्ट आती है कि काउंसलिंग का डेट अगर आपको मिल जाता है कि काउंसलिंग कब से कब होगी तो उसमें अब इतने लोग कोई गवर्मेंट काले मिलने वाला अब नियम क्या है कैसे कि आपका भी बहुत ज़्यादा रहेंगे तो भी आप पाने की संबावना बनती है अब मैं बता दूँ कि यहाँ पर होता क्या है कि कुछ पहले अगर जो काउंसलिंग होती हुए एक से चालीस या पचास हजार तक होती है कितने हजार तक होती है पचास या चालीस हजार तक होती है हम बाई दे मान लेते हैं कि पहली counseling का जो date मिलता आपको वो कब तक मिलता है counseling में जो पहला आएगा वो मालीजे एक से चालीस अजाल तक आ गया ठीक है कितने तक है चालीस अजाल तक पहले round में counseling होगी अब मैं आप एभी बताऊंगा कि छूट जा तक क्या करना है अब एक से चालीस तक होगी एक से चालीस अजाल तक जिनका रहें कोंगी कोंगी इनको तो government college fix है लेकिन इस में से कितने लोग को fix भाई 12,000 लोग को तो मिलेगा 12,000 कुछ मिलेगा यह मैं किलियर नहीं हूँ कि 12,000 कितनी seat है तो जितनी seat है उतने लोग किती मुझे government college मिलेगा तो मैं बता दूं कि यहां पर आपको भी पूरा college मिल सकता है जिनका हजाल देना हजार उनको साइट college नहीं मिले गोवर्मेंट नियम क्या मैं बता दूं शिरे भाईया पहले आओ पहले पाओ अगर counseling date निकलता पहला round की 1-40,000 तक जिनका state rank है उनकी counseling होगी तो आप क्या करेंगे उसमें 3-2 दिन का समय जो रहता है उसमें सबसे पहले क्या करेंगे counseling करवाएंगे जितना जल्दी से जल्दी हो सके आपका 25,000 rank by the way है तो भी आप क्या करेंगे counseling का अब इसमें counseling में आप करेंगे होता क्या है तो इसमें college को लाग किया जाता है माली जै आपके area में यानि आपके district में कोई college है वहाँ पर क्या है कि 100 seat है या पचीश सीट है तो आप पहले जाएंगे तो पहले उस college को लाग करेंगे वहाँ पर पूरी list आती है आप जहां पर साइबर कैफे में करेंगों दिखाया का जिस college का नाम है पूरी list अब बाइद बुक कली एलाट कली उस college को आपने क्या किया लाग करवा दिया क्या करते हैं अब 25 सीट है आप पहले नमर्ग हो गए इस तरह इस तरह करते कर तो इस पर सव लोग हो गए सीट 25 साथ 200 लोग हो है तो धीरे दीरो college क्या वो list से हट जाएगा क्योंकि अत्यधिक लोग लाग कर बात खतम जितने लोग थे उन्होंने सभी लोग college को इस तरह लाग करवा लिया जो जो college है अब आपको जो college चाहिए आप भले 35 जार रैंक वाले आप college पहले लाग करवा लिया बाकि लोग लाग करवा तो आप तो लाग करवा लियें college को अब क्या हुआ कि सीट 25 है अब जि चाह से पान दिन बार आप साइबर करें पर पता कलते रहिए आपका online फीज का भी date आ जाता है कि मतलब अब आपको फीज भी जमा करना है आपने जो लाग college किया था उसमें से कौन से college पर आपको admissions लेना है तो अब क्या होगा कि आप college की जब जमा होने के लिए आती है तो ज पहले ही जाकर फीज जमा करती है college एलाट करवा लिए लाग के बाद में उसको करवाए है लाग के बाद बाते हैं जमा करने के लिए उनको college नहीं मिलेगा वहले उनकी जो है state rank कितनो ही अच्छी हो क्योंकि college किशक वेट नहीं करता है 25 सीठ है आप लोग ने उसको लाग करा लिया उसको कि नहीं मुझे admission लेना फीज उस पूरा पे कर लिया फीज भी आपका line पे होता है रसीन निकलता है फीज वन टाइम में पे होता है अब यहां पर मैं बता दूं कि नियर अब आउट 6,000 का लगता है जब counseling कराने जाएंग तो आपका 5000 जो फीज कटी है registration स्व 750 आपका registration फीज करता है जिसमें से आपको पता है कि 750 registration है और पांचर फीज होती counseling की अब उसमें से दुगंदाल जो करेगा भाई वह भी तो पैसा लेगा तो नियर बहुत 6,000 महां लिजे अगर आप college admission किसी नहीं लेते तो आपको पांचर refund भी आता है नीचे नियम कानून हुआ हुआ है तो कैसे college को लाग करवाना आपको पता है कि दुगंदाल से आप मिलेंगे लाग करवा लेंगे पहले और पहले फीज भी जमा कर देंगे उस college पर पढ़ना अगर मिलता है लाट करवा लेंगे तो आपका वहां पर हो जाएगा लेकिन किसके लिए जो 50,000 के न यह बताएगर उनको college इतनी अच्छी rank है अगर college मिल जाता तो दूसरे में क्यों करवाते हैं उनको पता है कि पहले में seat full हो जाती है तो मैं दूसरे में करा लूँगा बहले अच्छी rank है मुझे मिलने वाला नहीं है तीसलिए आप लोग पहले करा लीजेगा ताकि आपको college जो है मिल जाए बाकि आपको उपर निर्बर कलता है कि आप कितना केर कलते हैं जैसे counseling date आती है मैं inform करूंगा आपको जल्दी जल्दी अब यह question सापके मन में साइध भी होगा कि एगर first round में हमारा counseling छूट जाता है तो और आपको private करना है तो आप second round में भी counseling करा सकते हैं ले प्राइबेट कालेज के लिए और सरकारी सायर 12-15 अजार तक फिस होती है जो भी होती होगा पता कर लिएगा वहां पर आलाइन सो करता है वह भी आपको जमा करना पड़ेगा counseling कराएंगो उससे चार से पान दिन आप बाद आपको जो कि उसका फिस payment करना पलता है फिस payment कर द करा लिए और 200 लोग लाग करा लिए तो जो पहले फिस जमा करेंगा उसका हो जाएगा आपके लिए कोई बैठा नहीं रहेगा नहीं वेट करेगा क्योंकि सीट क्या पता आपका वेट कर रहा है बार में आप admission नहीं ले तो सीट बेकाल जाएगी इसलिए वह जो बच्चे कर देंगे उनको कालेज हो जाता है ठीक है यह प्रोसेस था वीडियो होकर आपको समझे में आया बाकी कोई भी confusion आप मुझे कमेंट बाक्स में कमेंट करें मैं आपको reply दूँगा reply नहीं दे पाया तो आपको वीडियो बना के समझाने का पुरा-पुरा प्रयास करूँगा कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझे जुरूर बतेगा और वीडियो अच्छा लगा हो कुछ भी अगर आपको जानने को मिला हो सीखने को मिला हो तो लाइक करके शेयर किये बिना भाई मत जाना और चैनल सस्क्राइब करने तक काउंसलिंग की डेट सबसे पहले आप तक